हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है aviationjagat में। तो दोस्तों बेसिकली आज हम बात करने वाले हैं module5 के बारे में, जो कि होता है digitalelectronic. हम यहाँ पर बात करेंगे एयरक्राफ्ट के इंस्ट्रूमेंट के बारे में, और आज जो है हम पढ़ाने वाले हैं आपको attitudeindicator के बारे में एंड artificialhorizon के बारे में, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है module5 या फिर किसी भी बी टू या बी वन कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए। और नॉर्मल भाषा में, में जो भी इंटरेस्टेड होते हैं एयरक्राफ्ट को लेकर के, उनको जानना चाहिए कि क्या attitudeindicator किस प्रकार से यूज होता है, क्या इसका काम है। अगर आप एयरक्राफ्ट में हो तो आप किस प्रकार से एयरक्राफ्ट में देख करके बता सकते हो कि एयरक्राफ्ट की पोजीशन क्या है, हमारा जो एयरक्राफ्ट है इसके विंग लेवल में है या फिर ये असेंडिंग में है या फिर डिसेंडिंग कर रहा है एयरक्राफ्ट, क्लाइंब कर रहा है, कुछ भी जो भी एयरक्राफ्ट की पोजीशन है बेसिकली attitudeindicator से ही पता चलती है। इसको आप artificialhorizon भी हम इसको बोलते हैं। और एक बहुत ज़्यादा ये इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट होता है, ये जो है प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट से नाम से भी जाना जाता है। तो बेसिकली बिना लेट किए हुए हमको इसके बारे में आपको सभी चीज़ें बताते हैं यहाँ पर, और आप कैसे आप इसको फिगर के माध्यम से समझ सकते हैं, अभी पूरा हम डिटेल में आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं दोस्तों। और लेकिन इसके पहले चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करिएगा, सपोर्ट करिएगा। इतना हम गारंटी के साथ आपको बोल सकते हैं, अगर आप वीडियो अंत तक देखोगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि आप कैसे एयरक्राफ्ट की पोजीशन को बता सकते हो, कॉकपिट में बैठ करके देख करके क्या, अ, एयरक्राफ्ट की पोजीशन है। चलिए, जो हमारा attitudeindicator होता है इसका बेसिकली काम क्या है? इसका बेसिकली काम ये होता है कि एयरक्राफ्ट की एटीट्यूड को बताना। कैसे बताता है? एयरक्राफ्ट की हेडिंग को किस प्रकार से बताता है? इसमें जो attitudeindicator होता है इसका नाम है artificialhorizon भी। artificialhorizon इसलिए होता है कि इसमें एक horizon लाइन होती है और एक एयरक्राफ्ट का सिंबल भी होता है। horizon लाइन और एयरक्राफ्ट के सिंबल दोनों की हेल्प से आप जो है एयरक्राफ्ट की पोजीशन को बता सकते हो कि एयरक्राफ्ट लेवल में है या फिर असेंडिंग में है या फिर एयरक्राफ्ट डिसेंड कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर टोटल 9 पोजीशंस होती हैं एयरक्राफ्ट की, जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। हम अपने पहले पोजीशन को एक्सप्लेन करने वाले हैं। पहला पोजीशन है स्ट्रेट क्लाइंब। जब हमारा एयरक्राफ्ट स्ट्रेट है और क्लाइंब की पोजीशन में है, ना राइट साइड है ना ही लेफ्ट साइड बैंक कर रहा है, सीधा स्ट्रेट है और क्लाइंब कर रहा है, तो ऐसी कंडीशन में जो हमारा एयरक्राफ्ट का सिंबल होता है वो horizon लाइन से ऊपर रहेगा अगर क्लाइंब कर रहा है। आप ध्यान रखिए, मैं बोल रहा हूँ क्लाइंब, और राइट लेफ्ट साइड बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए एयरक्राफ्ट का जो सिंबल रहता है। और उसी के साथ जो हमारी दूसरी पोजीशन होती है वो होती है क्लाइंबिंग, और उसके साथ राइट बैंक या फिर लेफ्ट बैंक बोल सकते हैं। तो यहाँ पर है हमारा अगर राइट बैंक है तो ध्यान से सुनिएगा, राइट बैंक जब होता है तो आप समझ लीजिए कि हमारा जो राइट साइड का विंग है कहीं ना कहीं कुछ डाउन जाएगा वो विंग, और डाउन जाएगा तो जो हमारी horizon लाइन है, horizon लाइन से वो डाउन जाता है विंग।
जैसे कि डाउन गया राइट साइड, तो अभी क्या आपको शो होना चाहिए, जो हमारी horizon लाइन, तो हमारा horizon लाइन हमेशा एक स्ट्रेट ही होती है, लेकिन वो आपको जो शो किस प्रकार से होगा, आपको शो इस प्रकार से होगा कि वो जो हमारा विंग है वो उस horizon लाइन से थोड़ा डाउन जा चुका है। आप फिगर के माध्यम से भी देख सकते हैं कि एयरक्राफ्ट की जो राइट साइड वाली पोजीशन है, अगर राइट बैंक कर रहा बैंक कर रहा है एयरक्राफ्ट तो थोड़ा देखिए डाउन जा रहा है, डाउन मतलब horizon लाइन उससे ऊपर जा रही है। और अगर आप वहीं लेफ्ट साइड देख सकते हैं, मतलब कि लेफ्ट साइड वाला विंग अभी ऊपर है तो horizon लाइन जो है उससे नीचे से गुजर जा रही है और विंग जो है हमारा ऊपर की तरफ आपको आपको भी यहाँ पर दिख रहा होगा। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों अगर वहीं पर ये जो एयरक्राफ्ट है हमारा ये लेफ्ट बैंक करेगा, मतलब लेफ्ट साइड का विंग अप डाउन जाएगा, horizon लाइन जो है लेफ्ट साइड के विंग से ऊपर से जानी चाहिए। तो आप इस माध्यम से कुछ समझ सकते हैं इस चीज़ को कि कब राइट बैंक कर रहा है कब लेफ्ट बैंक कर रहा है। लेफ्ट बैंक में उस, उसी प्रकार से जो अगर लेफ्ट बैंक की एयरक्राफ्ट तो हमारा राइट साइड वाला विंग अब ऊपर चला जाएगा तो वो horizon लाइन से वो जो है ऊपर फिर जाना चाहिए। तो बेसिकली इस प्रकार से आप जो है क्लाइंबिंग की पोजीशन को आइडेंटिफाई कर सकते हो कि हमारा एयरक्राफ्ट क्लाइंबिंग कर रहा है, क्लाइंबिंग में भी कौन सी पोजीशन है, राइट बैंक है, लेफ्ट बैंक है या बिल्कुल स्ट्रेट जा रहा है एयरक्राफ्ट। तो दोस्तों यहाँ पर क्लाइंबिंग की हमारी कंडीशंस कंप्लीट होती है। अब हम आपको बताने वाले लेवल में, मान लीजिए हमारा एयरक्राफ्ट बिल्कुल लेवल में क्लाइंबिंग नहीं कर रहा और डिसेंडिंग भी नहीं कर रहा, तो और लेवल एंड स्ट्रेट, तो आप कैसे पहचान सकते हैं? ऐसी कंडीशन में जो हमारी horizon लाइन होती है वो horizon वाले लेवल की लाइन और एयरक्राफ्ट की जो आप एयरक्राफ्ट का सिंबल देख रहे हैं वो बिल्कुल एक दूसरे को टच करने चाहिए। अगर ऐसी कंडीशंस हैं तो उसको बोलते हैं कि ये स्ट्रेट एंड लेवल फ्लाइंग है हमारी, ना ही राइट साइड हो सिंबल horizon का और ना ही लेफ्ट साइड हो, तो बिल्कुल क्या इसको बोलते हैं स्ट्रेट एंड लेवल फ्लाइंग। और उसके साथ साथ अगर यहाँ पर जो हमारी चौथी कंडीशन है स्ट्रेट और राइट बैंक कर रहा है एयरक्राफ्ट, तो क्या होगा, राइट बैंक तो आसानी के साथ आप समझ सकते होंगे आपकी हमारी जो लाइन है, अब वो horizon जो लाइन है हमारे यहाँ पर अगर राइट बैंक कर रहा है तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, राइट साइड का विंग तो अब डाउन जाना चाहिए, और जैसे राइट साइड का विंग डाउन जाएगा तो हमारी horizon लाइन अब वहाँ पर क्या होगी, उससे ऊपर दिखनी चाहिए। मतलब जो विंग है वो हमारे एक लेवल निश्चित जो रेफरेंस लाइन, horizon लाइन को आप ऐसा मान लीजिए कि एक रेफरेंस लाइन है। अब हमारा विंग तो वहाँ से डाउन जा रहा है और राइट साइड में तो आपको क्या दिखेगा, विंग जो है उस साइड का, उस साइड का जो एयरक्राफ्ट का सिंबल होगा आपको कुछ इस प्रकार से दिख रहा है कि डाउन जा रहा है और horizon लाइन उसके ऊपर से जा रही है। ठीक इसी प्रकार से अगर लेफ्ट साइड बैंक करेगा हमारा एयरक्राफ्ट और लेवल फ्लाइट होगी तो लेवल की कंडीशन है, तो इस कंडीशन में और लेफ्ट साइड बैंक कर रहा है और फिर ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर लेफ्ट साइड का जो विंग है हमारा वो डाउन जाएगा और राइट साइड का विंग अब ऊपर होगा। अब राइट साइड का जो विंग है horizon लाइन उसके नीचे से गुजरनी चाहिए। तो इस किस कुछ इसी प्रकार से दोस्तों आप लोग जो है आइडेंटिफाई कर सकते हो कि लेवल फ्लाइंग में किस प्रकार से आप पहचान सकते हो कि राइट साइड है, लेफ्ट साइड है या फिर लेवल में जा रहा है। चलिए अब हमारी आती है लास्ट जो कंडीशंस होती हैं, लास्ट के तीन कंडीशन, वो कंडीशन है जो हमारा एयरक्राफ्ट डिसेंड कर रहा है। तो डिसेंट वाले पोजीशन में जो हमारा एयरक्राफ्ट का सिंबल होता है वो उस artificialhorizon लाइन से आप horizon लेवल लाइन भी बोल सकते हो, तो horizon लेवल लाइन से नीचे होना चाहिए, ना कि उसके ऊपर होगा। जब ये artificialhorizon लाइन से नीचे होगा और बिल्कुल लेवल, आप ऐसा बोल सकते हैं कि डिसेंडिंग एंड स्ट्रेट जा रहा है, डिसेंडिंग एंड स्ट्रेट, तो ऐसी कंडीशन में ये जो हमारा एयरक्राफ्ट का सिंबल है ये artificialhorizon लाइन से नीचे होगा और बिल्कुल, आ, बिल्कुल स्ट्रेट में जाएगा, तो राइट एंड लेफ्ट साइड किसी प्रकार जो है horizon लाइन इधर उधर ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। और अगर वहीं पर हमारा डिसेंडिंग कर रहा है एयरक्राफ्ट और राइट बैंक है, तो राइट बैंक तो अब आप आसानी के साथ चीज़ों को समझ ही गए होंगे अभी तक कि राइट बैंक का मतलब है कि राइट साइड का जो भी artificialhorizon लाइन है एयरक्राफ्ट के सिंबल से ऊपर आनी चाहिए। अब कुछ इस प्रकार से आप समझ चीज़ों को समझ चुके होंगे पहले की दोनों कंडीशंस को लेकर के। अगर वहीं पर लेफ्ट साइड हमारा एयरक्राफ्ट बैंक कर रहा है, मतलब कि अगर एयरक्राफ्ट हमारा लेफ्ट साइड बैंक कर रहा है, तो ऐसी कंडीशंस में जो एयरक्राफ्ट का पोजीशन है वो artificialhorizon लाइन से डाउन जाएगा लेफ्ट साइड में। तो दोस्तों I hope अगर वीडियो आप यहाँ तक देखे होंगे तो अब आप बता सकते हैं कि एयरक्राफ्ट की पोजीशन में अगर आप कॉकपिट में बैठे हैं, एयरक्राफ्ट के अंदर बैठे हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था I think आप सभी के लिए। नाइन पोजीशन जब मैंने यहाँ पर बताई, अगर आप रिलेटेड करते हैं बी टू कैटेगरी से या फिर बी वन कैटेगरी से, या फिर आप इंटरेस्टेड रखते हैं एविएशन फील्ड में। दोस्तों अगर I hope आपके लिए वीडियो यूजफुल रही हो, इन्फॉर्मेटिव रही हो, चैनल पर नए प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए। Thank you friends for watching video.